टॉपिक है resonance condition for series LCR circuit. Resonance का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस का मतलब हम क्लास 11 से पढ़ते आ रहे हैं और एक 11 किताब ही नहीं खरीदी थी। <laughs> आप पढ़ने की बात कर रहे हैं, वो लोगों ने बुक ही नहीं खरीदी। पिताजी बोले क्या करो खरीद करके, ठीक है, 11 तो प्राइवेट स्कूल पास कर देंगे या कोई भी हो पास कर देंगे। सुनिए ध्यान से, हमसे बताया गया था कि जब किसी बॉडी की नेचुरल फ्रिक्वेंसी, एक second, natural frequency external frequency के बराबर हो जाती है, उसको रेजोनेंस कहते हैं। और इस कंडीशन में सिस्टम का एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है। यही पढ़ा है ना आपने, प्रैक्टिकली समझाने की कोशिश करें तो मान लेते हैं आप झूला झूल रहे हैं, झूल रही हैं, रहे हैं ज़्यादातर। यहाँ पर एग्जाम्पल जहाँ दिया होता है उसमें लिखा है एक लड़की झूला झूल रही थी। कभी आपने किसी क्वेश्चन में एक लड़का झूला झूल रहा था, लड़का झूला रहा था, ज़्यादातर क्वेश्चन ये होता है लड़की झूल रही थी। अब सुनो ध्यान से, आपने झूला झूलना शुरू किया, अब झूला बना नहीं पाएंगे और ना बनाते, पेड़ बनाए, फिर डाल बनाए, फिर उसमें झूला लगाएं, फिर उसमें बैठा लें, तो इससे बढ़िया हवा में समझ लेते हैं। अब सुनिए ध्यान से, आप जब झूला झूल रहे होंगे ये मान के चला जा रहा है कि कोई भी और फ्रिक्शन, एयर फ्रिक्शन वहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो आपका कुछ टाइम पीरियड होगा, ठीक है, मान लिया 2 सेकेंड टाइम पीरियड है, मतलब 2 सेकेंड में वो झूला अपने पाथ को रिपीट करेगा। ये आपके झूले की नेचुरल फ्रिक्वेंसी है, ये आपके झूले की नेचुरल फ्रिक्वेंसी है। आप चूंकि क्रेडिट लेनी है हमको, हम झुलाने के लिए खड़े हो गए, तो कैसे झुलाएंगे? आपका झूला इधर आ रहा होगा, हम ऐसे हाथ लगा देंगे, हैं, और कहीं बैठने वाला हुआ 80-90 किलो का तो हाथ लगाएंगे, हाथ ही टूट जाएगा। अगर ऐसे हाथ लगा देंगे दिक्कत होगी ना, तो हम क्या करेंगे, जब झूला आपका जा रहा होगा मतलब हर 2 सेकेंड में हम अपना हाथ ऐसे लगाएंगे, मतलब आपकी फ्रिक्वेंसी के बराबर हम फ्रिक्वेंसी अप्लाई कर रहे करेंगे, तो क्या आपकी फ्रिक्वेंसी बढ़ जाएगी? नहीं, आपका एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, दूर तक झूला जाएगा, लौट के उतने सेकंड में आना है। इसको कहते हैं रेजोनेंस कंडीशन। इसको क्या कहा जाता है? इसी को रेजोनेंट कहा जाता है कि जो हमने अप्लाई किया फोर्स, हमने जो फ्रिक्वेंसी अप्लाई की या हमारी जो फ्रिक्वेंसी उस झूले पे अप्लाई हो रही है उसको कहते हैं एक्सटर्नल, और ये हो गई जाकर के आपकी जो झूले की है वो नेचुरल फ्रिक्वेंसी है। तो जब नेचुरल फ्रिक्वेंसी एक्सटर्नल फ्रिक्वेंसी के बराबर हो जाती है इसको रेजोनेंट कंडीशन कहते हैं। ये तो मैकेनिकल की बात हो गई, बाहर जो एटमॉस्फेयर में होता है। सर्किट में क्या होता है? सर्किट में LCR circuit में क्या होता है कि ये है एल, ये है सी, डायग्राम दोबारा बनाना पड़ेगा, और ये है आर, ठीक है। आपने क्या किया, देखिए ये, ये इस सर्किट की अपनी फ्रीक्वेंसी होती ही होती है, हर सिस्टम की अपनी फ्रीक्वेंसी होती है। हर सिस्टम सांस ले रहा है, मतलब सांस मतलब वाइब्रेट कर रहा है, वो चाहे लिविंग हो चाहे ना लिविंग हो, ऐसा माना जाता है, साइंस से कहती है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स होंगे, उनका रोटेशन हो रहा होगा, तो इसकी अपनी खुद की फ्रीक्वेंसी है, ये एल है, ये सी है, ये आर है, इसके बीच पोटेंशियल कितना है, वी एल है। बोले अच्छा अप्लाई तो बैटरी तो लगाई नहीं आपने, अरे वो भी लगा देंगे सिस्टम। और इसके बीच में क्या है, वी सी है, और इसके बीच में क्या है, वी आर है। और हमने इसको क्या किया, एक्सटर्नल एसी सोर्स से जोड़ दिया। V is equal to V naught sine omega T. Omega क्या है, यही तो फ्रीक्वेंसी है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। यानी हमने बाहर से जो अल्टरनेटिंग करंट दी उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी थी, ओमेगा। अब ये फ्रीक्वेंसी अगर इस सिस्टम की नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर है तो हम कहेंगे एम्पलीट्यूड इसका बढ़ जाएगा। तो उसके लिए हम इसको प्रूफ कैसे करें, देखिए हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा उद्देश्य है करंट को ज़्यादा करना। हमारा क्या उद्देश्य है, करंट को ज़्यादा करना। करंट को ज़्यादा करने से क्या फ़ायदा होता है कि पावर ज़्यादा हमको मिलती है। तो आप कहेंगे करंट क्या ज़रूरत है, हाई वोल्टेज लगा दो, 220 बजाय 11000 वोल्टेज लगा दो, पावर तभी ज़्यादा होगी। जी नहीं, देखिए पावर का फार्मूला होता है, हम सस्ता वाला बता रहे हैं, वी इंटू आई, नहीं मालूम। और चलते हैं बचपन में, बचपन में पावर का फार्मूला पढ़ा था डब्ल्यू अपान क्यू, अच्छा डब्ल्यू अपान टी, ये पावर का पढ़ा था ना इन्होंने, यही पढ़ा था, हाँ ठीक है। अच्छा अब हम जब इलेक्ट्रिसिटी में आएंगे तो डब्ल्यू को क्या कहते हैं, V into Q upon T, और क्यू अपान टी क्या होता है, आई। तो वी इंटू आई, वी माने हम, आई माने मैं, मैं जब हम के साथ हो जाते हैं तो क्या होते हैं, पावरफुल। बोले रुको मैं अभी दोस्तों को बुला के लाता हूँ, मैं आई हमको बुला के लाते हैं, और पता चला गए हम मिले ही नहीं रास्ते में, बोले कल साले लड़ेंगे तुमसे, कल देख लेंगे। क्यों? क्योंकि आई तो थे, हम थे ही नहीं। अच्छा अगर वी को हम लिख दें I R into आई, तो आई स्क्वायर आर हो जाएगा ना, यानी कि जब करंट ज़्यादा करते हैं तो उसमें आर से मल्टीप्लाई हो जाता है, सर्किट का रेजिस्टेंस मल्टीप्लाई में आता है और आपको पावर मिलती है। अगर आपने आई को वी अपान आर कर दिया तो पावर का फॉर्मूला क्या हो, वी स्क्वायर अपान आर, इसमें आर डिवाइड में हो जाता है तो पावर कम हो जाता है। वोल्टेज बढ़ाओगे तो आर से डिवाइड हो रहा है ना, तो पावर कम हो जाएगी। अब उतनी ही पावर करना है तो आपको वोल्टेज को ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। तो हम वोल्टेज को कम बढ़ाना चाहते हैं, हम चाहते हैं करंट ज़्यादा मिले। वोल्टेज को कम बढ़ाता मतलब 50 इलेक्ट्रॉन भेज करके हाई वोल्टेज पे उनकी खूब एनर्जी दे दी, जाओ बेटा अब तुम और बादाम खा के लड़ के आओ, वो जाके लड़ने से बेहतर है हमने 100 इलेक्ट्रॉन भेज दिए कम कम एनर्जी वाले, और सौ लोगों का हो करके भले लौटाना, बस के हो करना जा करके, ठीक है। तो यानी कि आई बढ़ाने से पावर ज़्यादा मिलता है, इसको पावर डिसिपेशन कहते हैं। पावर जितना डिसिपेट होगा मतलब खर्च होगा, उतना ही तो पावरफुल आप होगे। आप बड़े पावरफुल आप I am very brave, आप ये काम तुम करो जा करके, हम बड़े पावर, ये काम तुम करो जा करके, हम काम ही कुछ नहीं करेंगे। जब आप काम करोगे तभी तो पावरफुल कहलाओगे। तो जो जब सर्किट एनर्जी डिसिपेट करती है, डिसिपेट मतलब एनर्जी का क्षय होता है, खर्च होता है, वही एनर्जेटिकल कहलाता है ना। क्यों सही कर रहा हूँ शुक्ला जी? मैं बिल्कुल यार, बिल्कुल क्या मतलब इतना मल्टीप्लाई भाई यार, आई ज़्यादा करो। खैर देखिए तो होता क्या है ज़रा देखिए, जब हमने इसमें एनर्जी अप्लाई की तो इसमें <clears throat> Z इसका कितना हो गया, बिल्कुल शुरुआत से नहीं चलेंगे, तो जेड एल सी आर का आपने क्या पढ़ा है, under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ये होता है ना। और अगर हम करंट इन द circuit की बात करें आई नॉट, तो ई नॉट अपान जेड हो जाएगा। भाई मैक्सिमम जो करंट मिल रही है आपको, आपने ई नॉट अप्लाई किया ना, वैसा इधर देख लीजिए, बाद में उनको देख लेना, दिन भर तुम्हारे साथ ही रहेंगे, एक आध घंटे के दरवाजे खड़े हो जाना। तो जेड की वैल्यू रखिए, ई नॉट अपान जेड क्या होगा, under root R square plus XL क्या हो जाएगा, ओमेगा एल, और एक्सी क्या हो जाएगा, वन अपान ओमेगा सी का होल स्क्वायर। <clears throat> ये आई है। आप ऐसा करो, इसको ई लिखा रहने दो, इंस्टेंटेनियस लिखो, कोई दिक्कत नहीं, बाद में बात करेंगे। सुनिए ध्यान से, आपको करंट को ज़्यादा करना है, <clears throat> ये तो अपना आपका ई अप्लाई आपने किए है, ई आप, आपका यहाँ क्या हो जाएगा, वी। आप किस ये इसका इसको कम करना चाहेंगे ना, अगर आपको आई ज़्यादा करना है तो इसको कम करना चाहेंगे। इसको कम करने का तरीका आपके पास क्या है, देखिए पहले तो आर की बात कर लेते हैं। तो सर्किट जो भी आपने बनाया होगा उसमें कोई वायर लगाया होगा ना, तो वायर या तो लगाते वक्त आप ध्यान दीजिए कि कौन सा वायर लगा रहे हो, अदरवाइज उस सर्किट का आर फिक्स हो गया। अब बचा कौन, ओमेगा एल और ओमेगा सी। अब देखो ध्यान से, अगर ओमेगा बढ़ाते हो, अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो तो ओमेगा बढ़ेगा तो ओमेगा एल की वैल्यू बढ़ेगी, वन अपॉन ओमेगा सी की वैल्यू घटेगी, ओमेगा एल बढ़ेगा, वन अपॉन ओमेगा सी घटेगा, डिफरेंस ज़्यादा हो गया ना। अगर उल्टा कर दो, ओमेगा सी कम कर दो, सर ओमेगा कम कर दो, तो ये वैल्यू घट जाएगी, one upon omega C, difference फिर भी ज़्यादा। भाई अगर ओमेगा बढ़ा रहे हो, यानी ओमेगा बोले तो फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, तो ओमेगा एल की वैल्यू ज़्यादा होगी, वन अपॉन ओमेगा सी उतना ही कम होता जाएगा। तो अगर ओमेगा एल ज़्यादा होता जाएगा, वन अपॉन ओमेगा सी कम होता जाएगा, तो डिफरेंस बढ़ेगा ना। और डिफरेंस, और जब आप उल्टा कर दो अप्लाइड फ्रीक्वेंसी कम कर दो, तो कम कर दोगे ओमेगा एल की वैल्यू घट जाएगी और one upon omega C, difference अब भी रहेगा ना, एक डिफरेंस <clears throat> पॉजिटिव होगा एक डिफरेंस, लेकिन उसका स्क्वायर कर रहे हो तो अल्टीमेटली तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा ना, ठीक है। तो जब एक को बढ़ाओगे एक घटेगा, तो एक ऐसी स्टेज आएगी ना कि दोनों आपस में बराबर हो जाएं। तो हम क्या करते हैं, एक कंडीशन लाते हैं कि इफ ऐसा हम कर दें कि omega L is equal to one upon omega C कर दें, अगर ऐसा कर दें, आर नहीं चेंज कर सकते हम, जो सर्किट हमारे पास है, जो वायर उसके अंदर लगा हुआ है, अब ऐसा तो है नहीं कि आपने पंखा लगाया उसमें कॉइल है, बोले ज़्यादा पावर चाहिए, आज बहुत लोग आ रहे हैं, सब तार निकाल लिए, अच्छा वाला तार लगाओ, ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता है ना। वॉशिंग मशीन का रेजिस्टेंस कम करना है ना, कुछ नहीं, हर निकाला तार दूसरा तार लगा दिया, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है ना। तो ये चेंज कर दिया आपने, तो यानी कि यहाँ पर जेड कितना हो जाएगा, जेड मिनिमम हो जाएगा ना, कितना हो जाएगा आर, और आई मैक्सिमम हो जाएगा, कितना हो जाएगा वी नॉट अपान आर. तो आपको मैक्सिमम करंट सर्किट में मिलेगी, ठीक है। अब देखो ध्यान से, वोल्टेज बढ़ाने का मतलब होता है सर्किट में कम इलेक्ट्रॉन ज़्यादा एनर्जी वाले भेज करके काम कराना, लेकिन पावर डिसिपेशन में फार्मूला हमने देखा वी स्क्वायर अपान आर हो जाता है, ठीक है। उसके लिए अगर वोल्टेज को और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, पावर उतनी अगर लानी है, अगर करंट को बढ़ाना है तो वोल्टेज कम रखो, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन भेज दो, तो एनर्जी ज़्यादा, एनर्जी ज़्यादा आपको वहाँ मिलेगी। क्यों? आई स्क्वायर इंटू आर होता है ना वहाँ पर। अब देखो ध्यान से, आई हो गया। अब जरा इस कंडीशन में देखिए, ओमेगा एल बराबर वन अपान ओमेगा सी है ना, तो ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon root L C. तो हम सर्किट को बनाते कैसे हैं, देखो सर्किट बनाने का तरीका क्या होता है। पहले यहाँ से ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, two pi F one upon root L C. तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या आ गई, एफ की वैल्यू आ जाएगी one upon two pi root L C. इसको हम रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी कहते हैं, इसको हम एफ, कहीं कहीं पर एफ आर लिखा होता है, इसको ओमेगा आर लिख दो चाहे, अरे ठीक है, इसको रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी कहते हैं, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। इसका मतलब क्या होता है जरा समझिएगा, पहले नोट करिए फिर बात करें। अब जरा इसका मतलब समझ लीजिएगा। ये LCR circuit है, आपको पंखा, पंखा लगाया आपने, पंखे में क्या लगा होता है, कॉइल लगी होती है। अब कॉइल में क्या होता है, तार होता है, तार का अपना नहीं, तार तो होता ही होगा, तार का अपना रेजिस्टेंस होता है। तो आर तो फिक्स हो गया, कहाँ गया है, हाँ इधर लिखा हुआ था, आर फिक्स हो गया, ठीक है। अच्छा चूंकि वो कॉइल होती है तो एल तो ख़त्म नहीं कर सकते आप, यानी आपका जो रेजिस्टेंस इस पंखे का है वो जेड बराबर क्या है, under root R square plus omega L का स्क्वायर है ना, ये एल आर सर्किट है ना। आपके पंखे में कॉइल है, कॉइल बोले तो इस प्रकार से वाइंडिंग है, यानी वो एज अ इंडक्टर काम कर रहा है, और रेजिस्टेंस है तो एल आर सर्किट है। आप या तो आर को ख़त्म कर दो, ख़त्म नहीं कर सकते आप, आप एल को ख़त्म कर दो, ख़त्म नहीं कर सकते आप।
बोले क्यों, तार को सीधा कर दें, सीधा करेंगे तो करंट ही नहीं बनेगी। भाई कॉन्सेप्ट ही वही है कि इसमें एक कॉयल है, करंट फ्लो होती है, कौन सी, अल्टरनेटिंग करंट। तो करंट जब फ्लो होती है तो उस कॉयल के अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनता है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है, उसकी वजह से वो मोटर घूमती है। यही तो कॉन्सेप्ट है ना। तो एल को ख़त्म कैसे करें हम? हमने कहा एल को ख़त्म करने का एक बढ़िया तरीका है, एल के दुश्मन को सामने ले आओ, आपस में लड़ा दो इनको आपस में। तो वो सी होता है ना कैपेसिटर, तो कैपेसिटर को ले आए सामने, तो पंखे में कैपेसिटर कहाँ कहाँ लगा दें, तो एक कंडेंसर लगा होता है, वो एक कैपेसिटर होता है, वो केवल इसे लगा होता है कॉयल की गुंडागर्दी को ख़त्म करने के लिए। तो ये क्या बन जाता है, omega L minus one upon omega C हो गया। अब देखिए ध्यान से, हम जिस कॉयल को बनाए हैं, जो मोटर बनाए हैं, पंखे की बनाए हैं या हम ग्राइंडिंग मशीन की किसी चीज़ की मोटर बनाए हैं, उसका हमको आर मालूम है, उसका हमको ओमेगा एल मालूम है, ठीक है। तो जब ओमेगा एल मालूम है, सॉरी एल मालूम है, एल मालूम है, और जो सप्लाई आपको देनी है अल्टरनेटिंग, आपके यहाँ फ्रीक्वेंसी कितनी है इंडिया में, जो अल्टरनेटिंग करंट की फ्रीक्वेंसी कितनी, फिफ्टी है, यानी ओमेगा फिक्स हो गया। तो हम किसको यहाँ पर सेट करेंगे वैल्यू इक्वल हो जाए, सी को सेट करेंगे। तो कंडेंसर जो होते हैं अलग अलग पावर के होते हैं, अलग अलग उसकी वैल्यू होती है, सब कंडेंसर नहीं लगते हैं। तो पंखे के लिए लेना, उन्होंने कहा ये कंडेंसर ले जाओ। क्यों? पंखा भी अलग अलग आरपीएम का होता है, अलग अलग आरपीएम के हिसाब से, यानी कि पंखे का आर फिक्स है, एल फिक्स है, सर्किट की सप्लाई का ओमेगा फिक्स है, तो हम कंडेंसर को फिक्स कर देते हैं। कैसा कंडेंसर, ये दोनों वैल्यू कैसी हो जाएं, बराबर। तो एफ मालूम है हमको, एल मालूम है हमको, यहाँ से सी की वैल्यू हमने निकाल ली कि इस पंखे के लिए सी कितना होना चाहिए। तो हमने कहा भाई इतनी फेरेड का कैपेसिटर दे दीजिएगा, हमने लगा दिया इसको। अब कैपेसिटर ने क्या किया, इस ओमेगा एल की वैल्यू को बैलेंस कर दिया। तो कंडीशन क्या आ गई, ओमेगा एल बराबर वन अपान ओमेगा सी, तो जेड बराबर आर हो गया और सर्किट में मैक्सिमम करंट आपको मिलने लगती है। अब कुछ दिन बाद क्या होता है, कैपेसिटर खराब हो जाता है, तो कहेंगे पंखा धीमे चल रहा है, कंडेंसर खराब हो गया। कंडेंसर खराब हो गया मतलब क्या होता है, एल तो गड़बड़ हुआ नहीं, एल तो फिक्स है, ये वैल्यू चेंज हो गई ना, तो हम फिर चेंज कर देते हैं, फिर पंखा गनगनाने लगा। तो एक तो कैपेसिटर का ये कारण होता है यहाँ पर लगाने का। दूसरा कारण यहाँ फिलहाल है नहीं, मैं बता देता हूँ। दूसरा कारण ये है कि कैपेसिटर क्या करता है, करंट को स्टोर करता है, करंट को स्टोर करता है। क्यों स्टोर करता है कि जब कभी करंट कम पड़ती है कैपेसिटर पंखे में तो वो सप्लाई कर देता है, और जब कभी ज़्यादा होती है तो अपने में स्टोर कर लेता है। जैसे हमारे पेट के अंदर भी कैपेसिटर लगा हुआ है, सबके पेट के अंदर कैपेसिटर लगा हुआ है, उसमें एनर्जी हम क्या करते हैं, स्टोर करते हैं, ठीक है, लेकिन हम स्टोर ही करते जाते हैं। अब स्टोर्ड स्टोर्ड स्टोर एनर्जी किस फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है आपकी? एनर्जी यानी खाने के रूप में स्टोर होती है ना। अब आपने उस एनर्जी को खर्च ही नहीं किया तो क्या होता है, डॉक्टर पास जाएंगे, गुड़ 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 हो रहा है, डॉक्टर साहब गुड़ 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 हो रहा है, तो डॉक्टर साहब क्या कहेगा, दवाई दे देगा। केवल क्या दवाई देता है, उस कैपेसिटर की स्टोर्ड एनर्जी को क्या करें आप, बाहर निकाल देता है, यही कर देता है। उसके लिए हम लोगों में क्या कहा गया, एक दिन व्रत रहिए, फास्ट रहिए, जैसे आज मेरा है फास्ट, तो फास्ट रहने से क्या होता है, फास्ट रहने से वो ठीक है, धार्मिक भावना तो अलग बात है, मेन ये है कि जो हमारा कैपेसिटर चार्ज था ना, जो लगातार उसमें एनर्जी स्टोर थी, वो एनर्जी बाहर आ गई। भाई जब भूख लगेगी तो एनर्जी तो शरीर को चाहिए ना, वो एनर्जी ढूंढेगा, खाना जो भी आर्गन होंगे, ऊपर देखेगा मुँह के कुछ आया, आ, ऐसे करता रहा है, पानी पी रहा है, तो ऐसे देखते होंगे ना अंदर वाले आर्गन, नहीं देखते होंगे। और जब कहीं नहीं मिलेगा तो आपस में कहते होंगे अबे यार कहीं से ढूंढ के लाओ, तब कहेंगे अबे वो देखो दो रोटी वहाँ इकट्ठा है, वहाँ से खसीट लाएगा। बस यही सिस्टम होता है। तो ये कंडेंसर का काम होता है, समझ में बात? तो ये लॉजिक समझ में आ गया। इसको एक और नाम देते हैं, थोड़ा लिख लीजिएगा, द सीरीज रेजोनेंट सर्किट। तो रेजोनेंट मतलब समझ क्या होता है? The series resonant circuit, the series resonant circuit. जब कोई चीज़ बताया जाए करे ना, ये जो कहानियाँ हम बताते हैं, कहानियाँ कहानी नहीं होती हो, वो साइंस की बात होती है, तो ज़्यादा दिमाग मत लगाया करिए, ठीक है। जो आपस में बात करने लगते हो ना, थोड़ा सा ज़मीन पर रहा करो। रेजोनेंट सर्किट को हम एक्सेप्टर सर्किट कहते हैं, is also called acceptor circuit. इसका भी रीजन मैं बता रहा हूँ, एक्सेप्टर सर्किट, इसको एक्सेप्टर सर्किट भी कहते हैं, एक्सेप्टर सर्किट भी कहते हैं। दूसरा नाम इसका होता है सिलेक्टर सर्किट या सेलेक्टर सर्किट, सेलेक्टर सर्किट या ट्यूनर सर्किट, ट्यूनर सर्किट क्यों कहते हैं जरा समझिएगा, सावधान। हमारे रेडियो में, हमारे टेलीविज़न में एक LCR circuit लगा हुआ है। एलसी, एलसी तो होगा ही होगा, देखिए हर जगह कॉइल होगी, एलसी होगा, और एलसी की वैल्यू में सी गड़बड़ करेगा, रेजिस्टेंस कम करना होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कैपेसिटर को उसमें इंड्यूस करेंगे। तो हमारे, जल्दी करिए, तो हमारे सर्किट में क्या होगा, LCR circuit लगा होगा। अब देखिए, एक हमने क्या किया, उसकी फ्रीक्वेंसी को फिक्स कर दिया, उसकी फ्रीक्वेंसी को फिक्स कर दिया, ये one upon two pi root L C fix कर दिया, इधर आ जाओ, फ्रीक्वेंसी को फिक्स कर दिया, यानी फ्रीक्वेंसी फिक्स हो गई। अब सब सावधान, नेचर में बहुत सारी वेव्स लगातार चल रही हैं, अलग-अलग कार्यक्रम की वेव्स चल रही हैं। आप जानते हैं बहुत बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, अलग-अलग प्रोग्राम की अलग-अलग वेवलेंथ होती है, उनकी वेव फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होती है, फ्रीक्वेंसी अलग-अलग हो गई। जब कोई बाहर की फ्रीक्वेंसी हमारे सर्किट की फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाती है, दोनों फ्रीक्वेंसी मैच हो गई, तो फ्रीक्वेंसी मैच होने से क्या होता है, करंट सर्किट में ज़्यादा फ्लो होने लगी, तो पावर सर्किट की बढ़ गई। किसकी पावर बढ़ गई, उस फ्रीक्वेंसी के लिए पावर बढ़ गई। तो जो बाहर की फ्रीक्वेंसी, उस, उस फ्रीक्वेंसी को हमने क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया, और वो कार्यक्रम आपको दिखाई पड़ने लगेगा, ठीक है। आपने फिर रिमोट से क्या किया, चैनल चेंज कर दिया। तो रिमोट से चैनल चेंज करके आप करते क्या हैं, बोले पता नहीं ऐसे बटन दबाते हैं, इससे अपने आप टीवी करता है, सब कुछ करता है।
हम चेंज क्या करते हैं, हम क्या चेंज फ्रीक्वेंसी का हमारा डंडा इसे कर देते हैं, क्या करते हैं हम कैपेसिटेंस चेंज कर देते हैं। जो हम वहाँ से लाइट डालते हैं ना, तो हमारे रिमोट में एक एलईडी लगी होती है, एलईडी से लाइट चलती है इंफ्रारेड, जो हमको दिखाई नहीं पड़ती, इंफ्रारेड, ठीक है। सामने एक सेल लगी होती है सिस्टम में, जिसको जिसको फोटो सेल कहते हैं, उसमें जब लाइट पड़ती है तो करंट फ्लो होती है, सेमीकंडक्टर है वो, उसमें करंट फ्लो होती है, और वो करंट के हिसाब से हमारे रिमोट के हिसाब से, चूँकि हमारा जो सिस्टम है ना, जिसको कहते हैं कि कौन सी कहते हैं दिमाग आजकल कौन चल रहा है, हाँ पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो हमारे मॉडम के अंदर एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है कि वो उस कैपेसिटर को एनर्जी ट्रांसफ़र कर देता है। जो एनर्जी मिलती है तो कहता और चाचा हाँ आपकी बात, आपको बुला रहे थे, वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया, सी चेंज कर दिया, तो उसकी फ्रिक्वेंसी चेंज हो गई। अब फ्रिक्वेंसी हो गई पाँच हज़ार हर्ट्स, तो पाँच हज़ार वाले कार्यक्रम में एक गाना आ रहा था, हम्म, तो वो गाना वहाँ आना शुरू हो जाएगा। अब गाना अच्छा नहीं लगा, फिर आपने चेंज कर दिया, फिर ये हुआ ताऊ तुम्हें आवाज़ दी जा रही, फिर फ्रिक्वेंसी चेंज कर दिया। तो आपके जो एक हज़ार चैनल होते हैं ना, तो आप बताइए एक हज़ार के हिसाब से एक हज़ार एल लगाओगे, कॉयल लगाओगे? जी नहीं, सी एक हज़ार लगे होते हैं, कैपेसिटर एक हज़ार लगे होते हैं, और हर कैपेसिटर की सी की वैल्यू अलग अलग होती है। तो आप केवल सी चेंज करते हैं और जो सी बाहर के सर्किट से मैच करता है वो उसकी फ्रिक्वेंसी को एब्जॉर्ब कर लेता है। इसीलिए अलग अलग कार्यक्रम की एक फ्रिक्वेंसी रेंज होती है जिसको स्पेक्ट्रम कहा जाता है। स्पेक्ट्रम नीलामी होती है ना, कहा गया एक स्पेक्ट्रम से सौ तक आपको, एक सौ एक ले दो सौ दूसरे को। अब जैसे आप देखिए बगल में एक रिलायंस का खंबा खड़ा हुआ है, आप बी एस एन एल के तो टावर आ ही नहीं रहा, वो टावर बताओ आ नहीं रहा, जबकि टावर बगल में खड़ा। अरे टावर जो बगल में खड़ा है ना, उसकी फ्रिक्वेंसी पाँच सौ से एक हज़ार है, और आपके बी एस एन एल की मालियात दो हज़ार से तीन हज़ार है, तो वो फ्रिक्वेंसी कहाँ से मैच करेगा, उनका टावर दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो समझ में आ गया रेजोनेंस सर्किट होता क्या है, तो ये रेजोनेंस का कंसेप्ट होता है, ठीक है, थैंक यू.